एक गेमिंग PC में एक प्रॉपर कॉलिंग सिस्टेम रहना भी काफे जदा इंपॉर्टन होता है वरना अब अपना CPU को जो अच्छे दरीगी से ओट्लॉक्त नहीं कर पा होगे या फिर आपका CPU जब 100% लोट पे चलेगा तो आपका CPU जब बहुत ज़्यादा गरम हो सकता है और गरम होने के कारण यहाँ पर आपको जब थर्मल थ्रॉट्लिंग के कारण यहाँ पर आपका जो गेम्स का एफपे से वह यहाँ पर काफी ज़दा ड्रॉप हो सकता है and that is why we gonna check out one of the AIO coolers by NZXT और अज की इस वीड़े हमान पास है NZXT एक राकन X53 so let's go चberना मैं खरक दिया हो! कि फ़ये एदot मैं ये खर हो! कर दो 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 अगर आप इसके साथ आने वाले सारे के सारे पीचर्स को देखोगे तो और मेंन बात यह कि एक एक कर दो आता है एक सिक्सी और वरेंटी के साथ तो सिर्देट एजन वांन टाम इंवेसमेंट और अगर आपको एपको आपको इसकूलर को जरूर लेन चाहोगे इंफेक्ट अगर आपको लेना चाहते हो तो बेस्ट बाले लिंक आपको निशे स्क्राइब देखने में मिल जाएगा वहाँ आप इस कूलर को डिरेक्ली पर्चेस कर सकते हो अब उन्बॉक्सिंग के बात करते हो मैं एक प्रॉपर उन्बॉक्सिंग वीडियो इस चैनल में लाने वाले हो बहुत जल्दी तो इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो अब सबस्य वागे बात कर देते हम लोग क्राकले खेंट का कमपैचिवलीटी के बारे में यानि कि आप कौन से कौन से प्रॉजर के साथ यह वाला जो कूलर है इसको यूज कर सकते हो Well, NZXT Kraken X53 को आप लगबख सारे के सारे modern Intel या फिर AMD के socket के साथ mount कर सकते हो चाहे हम बात करें Intel के 1150 की या फिर 1151 की या फिर 2066 की या फिर हम बात करें AMD का AM4 या फिर TR4 या फिर TRX4 sockets की सभी के सभी socket के साथ यह वाला cooler है वो बहुत अराम से लग जाएगा यहाँ पर simplicity को बहुत ही अच्छी तरीके से maintain करता है और Kraken X53 का design भी यहाँ पर काफी जादा minimal and clean है pump का design यहाँ पर totally round shape कर दिया गया है और यहाँ पर आपको NZXT का legendary infinity mirror RGB देखने को मिल जाता है जिसके बार में कौन नहीं जानता है everybody knows and it looks damn sexy लगता है कि यहाँ पर्म काफी जादा गहर है और बहुत जादा deep में जारे मतलब कि deep में भी बहुत सारा spaces है और वह काफी एक अच्छा hallucination effect या फिर magical effect create कर देता है जिसको यहाँ पर कोई भी PC user पहली बार देखके जो बहुत ही जादा है रान रे जाएगा कि भाई यह चीज क्या है और बीच में आपको NZXT का एक RGB logo दिया गया है जो कि देखने से लगता है कि यह बिना कोई support के float कर रहा है and trust me वो अंधेरे में देखने में काफी जादा यहाँ पर attractive होता है और इसका जो RGB है उसको आप यहाँ फुली कस्टॉमाइज भी कर सकते हो उसके बार में हम लोग आगे चलके इस वीडियो में बात करने वाले है plus इस बार NZXT Kraken X3 series का pump में इनका infinity mirror को थोड़ा से और बड़ा किया गया है जिससे इसका जो looks है वो यहाँ पर और भी बहुत ज़्यादा attractive हो जाता है plus आप infinity mirror का जो NZXT logo है उसको इस बार आप जो किसी भी angle में यहाँ पर rotate कर सकते हो अगर आपको इसको vertical रखना है या फिर यहाँ पर horizontal रखना है तो यहाँ पर रख सकते हो या फिर मानलो आप अपने pump को गलत तरीके से यहाँ पर align कर दिया है और आपका logo जो यहाँ पर केड़ा हो गया है NZXT के cam software से और इस बार Kraken X3 series coolers में यहाँ आपको integrated hue 2 plus का support भी देखने को मिल जाता है तो यहाँ पर आपको अलग से यहाँ पर कंट्रोलर करने का बिल्कुल भी जरुवत नहीं है और इसके साथ यहाँ पर आपको एक hue 2 के लिए cable भी मिल जाता है जिसको आपको hue 2 port में लगाना है और इसके बाद आप इसमें अपना NZXT AR fans मतलब NZXT AR RGB fans NZXT LED strips सभी इस device को यहाँ पर connect कर सकते हो और NZXT Cam software के जरिए इनको control भी कर सकते हो यह feature मुझे सबसे ज्यादा अच्छा है यूनिक लगा है अब मैंने कई सारे YouTube का review में बोलते हो यह देखा है कि यहाँ पर Kraken X53 का mounting bracket है वो यहाँ पर mount करने के बाद यहाँ पर हिलता है यहाँ बिल्कुल भी sturdy नहीं है बट यूना वाट आई तिंक, it's a feature क्योंकि गई बार ऐसा होता है कि आपका mounting bracket बहुत जादा tight होने के वज़े से यहाँ पर आपका cooler जो से आप mount नहीं कर पा रहे हो स्वाई appreciate कि इन्होंने इस बार mounting bracket को जो थोड़ा सा धीला रखा है for better convenience और हाँ आप इसका mounting bracket को literally किसी भी angle में यहाँ पर mount कर सकते हो क्योंकि आपको यहाँ पर सभी साइडे में lock देखने हो मिल जाता है तो यहाँ पे NZXT आपको option देते है कि यहाँ पर अपना cooler को किसी भी तरीकी से यहाँ पर mount कर सकते हो Kraken X53 का tube length की बात करते हो इसके जो tube length है वो है around 400 mm का और यह totally nylon braided है and looks wise and build wise काफी solid है long tube होने के बज़े से आप Kraken X53 को जो किसी भी cabinet में यहाँ पर fit कर सकते हो and आप अपने हिसाफ से इसको rotate भी कर सकते हो without any hassle Kraken X53 का radiator यहाँ पर काफी है तक slim है it's only 30 mm है तो यह आपके case में बहुत जादा जगा भी नहीं लेगा और इसमें 2 120 mm fans लग जाएगा जो कि आपको obviously cooler के साथ मिलता ही है NZXT का AERP fans जिसका maximum rpm is around 2300 rpm and the minimum rpm is around 500 rpm और interestingly यहाँ पर अगर आपके पास एक NZXT का H500 series का case है तो यहाँ पर आप Kraken X53 का radiator में total 4 fans को यहाँ पर mount कर सकते हो जिसमें आपको airflow में काफी जादा help मिलेगा और pre-included NZXT AERP fans का airflow is already very good minimum airflow is around 18.28 cfm and the maximum airflow is around 73.11 cfm and it's totally enough for cooling the radiator बात करें build quality के तो the pump is made out of plastic even the mirror is made out of plastic so time to time इसमें थोड़ा बहुत scratches आ जाता है तो इसको carefully use करना इसका tubes में यहाँ आपको काफी अच्छा quality का braiding देखने को मिल जाता है which is really appreciated and the radiator is made out of thick aluminum तो इसका build जो है काफी जादा robust है और बात करतें इसका copper compound की तो यहाँ पे इसका copper compound है वहाँ भी काफी thick copper का layer दिया गया है for best heat dissipation तो overall NZXT Kraken का build quality है वो यहाँ पे काफी अच्छा देखने को मिल जाते है आपको इसका pump speed और जो RGB effects है उसको आप NZXT का cam software से control कर सकते हो और RGB में आपको यहाँ पे काफी सारा effects देखने हो मिल जाता है cam software में जैसे की fixed, breathing, mark you, rainbow wave, music sync, CPU temperature, GPU temperature जिसके health से यहाँ पे आप अपन CPU और GPU temperature को अपने cooler से ही measure कर पाऊगे लेट से यहाँ पे आपका CPU temperature is around 40 degree तो आपका cooler का lights है वो यहाँ पे green रहेगा और यहाँ पे अगर आपका CPU temperature यहाँ पे 50 degree cross करता है तो यहाँ पे आपका cooler का light है वो change हो के हो जाएगा yellow and then again 70 degrees and 80 degrees पे यहाँ पे आपका cooler का lights है वो यहाँ पे red हो जाएगा और अब इसको totally अपने हिजाफ से customize भी कर सकते हो NGXT का cam software से RGB images का color effect हर चीज़ को in fact यहाँ पे NGXT का logo and RGB ring में यहाँ पे separation है तो यहाँ पे आप दोनों जगह पे अलग-अलग effect डाल सकते हो यहाँ पे आपको NGXT का logo में यहाँ पे आपको red चीए और जो यहाँ पे आपका circle जो यहाँ पे infinity mirror वहाँ पे आपको कोई दूसरा effect चीए तो यहाँ पे infinity ring में और जो NGXT का logo है वहाँ पे आप जो अलग-अलग effect को डाल सकते हो which is really cool अपना PC hardware का temperature, pump speed, GPU overclocking सभी चीज़ को यहाँ से control कर सकते हो which is an added bonus for choosing NGXT कर दो में धुए यहाँ यदी आपको हो और नव. कर दिलिए कर Subs – cette नमाल alors बाल, आपको हो सबस्त और बाल, आपको बाल, आपको क्या relação क्या सरुदाए कर दो कर दो कर दो कर दो जल्दी कर राकन एक सफटीटी का जो आज एफेक्स है और जो कैम सॉफ्ट्यर उसके उपर एक अलग से वीडियो लाने वाला हो इस चैनल में तो मेक शूर कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले अभी कभी और फाइली बात करते हैं कि यह कूलर जो कूलर के सगर बातले कूलर और कूलिंग में यहाप अन्ति हम्तों सिर्फ इसके बारे बात कर रहे हैं बट आपका cooler उस temperature को यहाँ पर कितना ज्यादा stable रख पाता है वो है actual cooler का performance test जैसे मालो आपको एक game खेल रहो और उस game में एक second में आपको 100 एपेस दे रहे है और दूसरी second में आपको 30 एपेस दे रहे है तो वो आपको एक अच्छा gaming experience नहीं देगा टो cooler में भी यही अपर अपड़ा होता है कि cooler आपका temperature को कितना जबाने रख ता वह हो? आपको cooler को यहाँ कितना जबाती टेंप्रचर का स्टेवल राए वो यहाँ चाथ है और एक Cooler का Temperature यहां पर बहुत सारा चीज़ों पर यहां पर डिपेंड कर सकते हैं जैसे कि आपका Cabinet, आपका Ambient Temperature, Thermal Paste, Processor और भी कई सारी चीज़ है तो इस बात को ध्यान रखना और मैं यहां पर N60 Kraken X33 को अपना Ryzen 5 3600 के साथ टेस्ट किया है और मैंने लगबग 45 minutes तक अपने CPU को stress test किया है और हमें आइडल पर टेमपरेचर मिल रहा था वह मिल रहा था राओं 37 degrees से लेके 40 degrees तक विच इस अमेजिंग क्योंकि मैं यहां पर Ryzen 5 3600 यूज कर रहा जो कि काफी एक पावरफुल CPU है बट जैसे ही मैंने CPU को stress test करना start किया तो यहां पर CPU को temperature फटाक सा 65 degrees तक चला गया है जो कि यहां पर काफी जादा normal है इसके बाद जैसे जैसे मैंने stress test को यहां पर continue किया वैस जो temperature है वह यहां पर 69 degrees के ओपर गया ही नहीं कभी मतलब कि यहां पर 69 degrees तक यहां पर maximum गया है और gaming के दौरान हमारा जो temperature है यहां पर हमेशा से रहा था वह रहा था रावं 47 degrees लेके 51 degrees तक जो कि मेरे साब से काफी अच्छा खासा result है सो NGXT Kraken X53 का cooling जो काफी बढ़िया है और यह आपके CPU के temp को काफी stably handle करता है अब noise level की बात करते हैं यहां पर NGXT Kraken X53 में थोड़ा सा noise create करता है वह भी cabinet के बाहर से आप बिल्कुल सुननी सकते हो बट अगर आप यहां पर cabinet के सामने कान लाकर बैठ जाओ तो भी आपको सु कर जाए और अगर आपका मोटीव है one time investment यहां पर definitely NGXT Kraken X53 या फिर X63 AI Oculers के साथ जा सकते हो depending on the size what size you want यहां पर X53 240 mm का है and X63 यहां पर 280 mm का है so that was the full review of the NGXT Kraken X53 guys and it's the RGB effects and cam software I will make a dedicated video on my channel very quickly and it's the installation guide I will make a dedicated video on my channel so if you don't miss all those videos then definitely subscribe to our channel and subscribe to our channel so that you don't miss any future videos here and I will catch you guys in the next one it's always you it's always you